हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग सिविल सवीसेज आप पर एक बार फिर से आपका स्वागत हैं दोस्तों आज के इस वीडियो में दा हिंदू एडिटोरियल एना राइसिस करेंगे हम दो जून सॉरी दो जुलाय दो जार इकीस का तो यह शुरू करते हैं दोस्तों आज के जो इमेज सेक्शन में आज कार्टून आया है वो लेकर जो सुप्रिम कोट ने अंकल आदिश दिया है और यह कहा है कि आप सिक्स वीक्स में एक गाइडलेंड तयार कीजिए और उस गाइडलेंड के अकॉर्डिंग जितने भी जो कोविट एंटीन से अफेक्टेड जितने भी लोग है जिनको इस महामाजी में नुक्सान हुआ है उनको कंपनसेशन दीजिए ऐसी बात सुप्रिम कोट ने कही है तो तो उसी पर ये कार्टून आज का सफा है जिसमें नेस्मेंल डिजस्टर मेनजमेंट और्थरिटी है उसको उसका जो रूल राइगूलेशन है उसको जीन्स कहती है इननोंने तोड़ दिया है मैनेजमेंट को तो इस पेकार कि इसमें दशाही गई है मन्शा और प्रिदार म जी को यहां पर इसलिए दिखाए गया है क्योंकि जो एन डी ने में निका जो चेर्मेन होता है वह तौना प्राइम मिनिस्टर होते हैं प्रआम मंति शिको को इसमें सबस chores ब्ला है तो ऐसी बात इस पोस्टर इस कार्टून की दौर दिखाई जा रही है चली बढ़ते हैं आपने पहले एडिटोरियल की दलब दोस्तों यह जो एडिटोरियल है वो फैंडेमिक से रिलेटेड जो सुप्रीम कोट ने आड़ा दिया है उसी के ओपर ही है काफी बार हम कई आर्टिकल्स में कई न्यूस सेक्शन में हम इसे डिसकस कर चुके हैं पस एक थोड़ा ओवर भ जोगी नाइटिन से जो इंपक्ट हुए है लोगों का जिसमें कोई नाइंटिन का मामारी का जिसके उपर प्रिभाव पड़ा है उन्हें आप पर प्रवाइट कीजिए जो कि चार लाग का कंपनसेशन है वाकी संपनसेशन कि इस कंपनसेशन को उनके तोरह जो किसी तरीके से कम या जादा किया जा सकता है लेकिन जो डिजास्टर मैनेज्मेंट एक्ट के अंतर गते जो लोग इस क्राइटेरिया में आते हैं जिसे की मिनिमम स्टेंडर्ड आफ लाइफ पर का जाता है जो जीवन की जो ज़रूरी हैं उनका नुक सानु होता है जिनको अब नहीं मिल पाती है उनके आलोके जो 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 जॉब्स मेंट है उनका नंशान होता है तो इसके से ज ह Rank गैसे कर्दार्ड आफ लाइफ विसका अगर किसी को नुकसान होता है तो ऐसे इस तरिति में उसे compensation देना ज़रूरी होता है और compensation उसे दिया जाना चीह है आपको पता होगा कि पूर्ट में जब central government से उससे करके बात कही थी तो central government ने इसमोस पर मना कर दिया था और यह कहा जो से चाइर के पास में फिल्ब नहीं है, इसके अलावा जो अन्डाय में को ज़ूरब आपल बीबस गाइज के चुछ हाए कि से बीचा जो वर्कर्य स्टेट से धी स्टेट नहीं करते हैं और वरकर्स का रजिस्ट्रेशन भी आपको करना पढ़ेगा रजिस्ट्रेशन अगर आप पहले से करके रखते तो आपको यह स्टीथी देखनों को नहीं मिलती तुरह प्रबाव से आपको वो लोग मिल जाते हैं जने कंपनसेशन गया हुँता है इसलिए रजिस्ट्रेशन का प्रसेस स्टार्ट करने के लिए भी आप ने जो एंडिय में को कहा है और नेशनल डाटाबेस फॉर और और जो है उनके लिए एक डाटाबेस तयार करने की बात कहीं गया है जिसे एंडियू इस डाटाबेस अकॉर्डिंग ही जो कंपनसेशन है उसे आगी दिया जाने की बात कहीं गयी है और तो इस महामर की दोर में कोई भी व्यक्ति भूका नहीं सो यह ऐसी स्टिती को क्रेट करने के लिए डाटाबेस त्यार किया जाएगा जिसकी शुरुआत 31 जुलाई से की ग प्रेक्शन दी गई है तो इस प्रकार से जो सुप्रिम कोट है वो वर्कर्स के और फैमिली के जो कंपनसेशन है उसके लिए बार बार जो नए आदेश हैं वो दे रहा है और कह रहा है कि एक्स गेटिया जो अनुगर पूर्वक आप जो भी कंपनसेशन उन्हें दे सकते है वो कंपनसेशन प्रोवाइड कराई है बढ़ता है अगले अर्टिकल की तरफ दोसो इस अर्टिकल में कुछ विशेश नहीं है बस जो पुदू चेली के जो इलेक्शन हुए थी उसके पचास दिन बात में आज जो कांसल अफ मिनिस्टर है वहां फॉर्म हो गई है और पां इसमें डिले हुआ था और जो चीफ मिनिस्टर वहां के बनाए गए हैं अनका स्वामी उनकी जो तबित थी वो भी खड़ाब हो गी थी इसी वज़े से भी जो डिले है वो देखने को मिला है दूसरी और जो एंडिय की पार्टी का जो अलाइंस था वो आल इंडिया एनार क के साथ में था और से घड़बंदन में भी थोड़ा सा प्राब्लम होता था इसलिए अभी इस्तिती देखने को मिली है इससे विज़े से जो वहां पर गवर्मेंट का फॉर्मेशन है वो डिले हो गया था लेकिन आप फॉर्मेशन कर दिया गया है जिसमें पांच मिनिस्ट के बनाए गये हैं और जो टू मिनिस्टर्स हैं और यहां पर कफी चुनोतियों का सामना करना पड़ेगा क्योंकि जो 18% जो वहां पर रेविन्यू है राज्य का यूनियर्टरी का उसका रेविन्यू एक्सपेंडिचर एड्मिस्टेशन पर हो जाता है खाली और इसके अलावा जो 35% का एड्मिस्टेशन है 35% का जो एक्सपेंस है वहां पर सेलरी और पेंशन में चला जाता है इसके अलावा जो 17% का रेविन्यू है वो पावर परचीज में चला जाता है और अन्ने खर्चे अलग से हैं इस चेट के तो इस परकार जो वहां पर चीज को इसमें दिखाया गया है और कहा गया है कि जो सेंटर गवर्मेंट के दौरा जो लेगेसी लोन थे जो पुराने लोन थे उन्हें खतम करने की बारत नहां पर कही गई है उन्हें वेव करने की बारत करने की बारत कही गई है जो कि लोन 15 साल तक पुराने थे तो ऐसी इसे सुधार पाती है और एक अच्छी गार्मेंट वहां पर रन कर पाती है तो इस आर्टिकल में सरफ इतना ही था बढ़ते हैं आगले अर्टिकल की तरह और दोस्तों फिर सिद्गिन इस प्रीवादμέ usually a हैं इसुछ भीFee किसमार्ट इसुछ इसुछ इवाइब तो मालतों ही आतो होगी। ऐसले एक छोमे सुछ तब और गा יए उस ने दॉचर्ड शुछ ₱्य। अब डिटेल में इस अर्टिकल को देखेंगे दोस्तो जो एनडी की गौश्मेंट थी उसने जो स्मार्ट सिटी मिशन चालू किया था उससे स्मार्ट सेटी मिशन में उसनों ने जो कई सिटी चूज की थी ओने एक नैशनल और इंटरनेशनल लेवल पर उने डगलप करने की बात कही थी और यह जो मैनिफेस्टो था उनका 24 का इलेक्शन का उसमें इस बात को उन्होंने दोराया था कि इस तरीके से हम 100 स्मार्ट सिटी का एक प्रोजेक्ट रिया करेंगे और इसे इंप्लीमेंट करेंगे जिससे कि वो वर्ल लेवल पर डवलप हो सके तो इस परकार से हैं कि इस्मार्ट सिटी मिशन जो चला गया था वह बहता साकारक के एक नेश्नल भीशन था इसके बाद जो बात की जारी है वह एक क्षप रॉक्ष के ज होर ने कि सदॐ ह। और नहीं किस प्रकार से तो इस प्रकार से जो इनकी एफिशेंसी है वो किस प्रकार डिसाइड की जाती है इस प्रकार की कोई प्रॉपर गाइडलाइन या प्रॉपर डैफिनेशन नहीं है और आप जानते हैं कि जो हमारे देश में इंफर स्ट्रेक्चर का कितना प्रॉब्ल इसके लब जो आई लीवल का पॉलिशन है इस तरकी की चीज़े भी है लेकिन कोई प्रॉपर जो डेफिनेशन है वो स्मार्ट सिटी की नहीं है और इस प्रकार का इंप्रॉप्मेंट जो इस मेशन के दोरान इन सिटी में किया जाता है उसका भी कोई प्रॉपर गाइडलेन प्रॉपर नहीं किया गया है तो ऐसी स्मार्ट सिटी किस प्रकार की होगी और किस प्रकार से उसे डवलप किया जाएगा इस प्रकार इसके बारे में कोई प्रॉपर सिनेरियों नहीं है तो उसके बारे में आपर बताया गया है कि ऐसी स्मार्ट सिटी है उसे आप किस प्रक से जो आदे पार कैई वह स्मार्ट बात करही है रोब उस इंप्वरे इंफार्श स्टुर्ट के जो में जिनको इसके अंदर रा गया है उसको आने इंफार्स ट्रक्टर प्रोग्राम जो ते वह से उह का जा करे अय desafi अधिक के प्रजार मंग नगा इसके अगार धाल में आवास होती है उसे इसले हम प्रस्व tरहए तलिधा शामिल गया था से ड़र उससे iisra चट और चाली एक प्राजेक्ट आक ऑंखया था कई है फ मांघ और में horizon को लेकर ढूबलोपमेंट हुआ था जो सस्क्राइब आ पर डैवलोप हो था उससे जो महमारी थी अभी उसमें काफी मदद में थी उस इंफरॉस्ट्रॉक्टर के दॉडरा ंचो भी वरस्ता कोवीड को लेकर की जानी थी वह वरस्ता आसानी से हो पाए थी इस परकर कि बाद डीकल के हैं पुलमीना का जो इस आर्टिकल में बात की रही है वह इक पता हो इसम एकी इस्मार्ट शिटी में तो उसे एक शी-पिष्टा तो पूर्ट में देखा जाता है है बहुत करना है युपमिति जमएक है स्मार्ट रहुट को बनाना है और सिल देखते हमें। शीन वस्तन के अगा है माने सब्सक्राइब एक पूदा सब्सक्राइब ढ़ने से ऊटचेक्तिIntel में इसे स्टेट में किसी भी इस्टेट को एक प्रिकार को सब्सक्राइब हाने जो नहीं होगा इस परकार के बार इस आर्टीकल में कही गई हैं, दोस्तों स्मार्ट से एसे एडलेक्ट कुछ से विशेश बाते हैं, जो आपको पता होने चीह हैं, तो आइए उन्हें देखते हैं, सबसे पहले जो स्मार्ट सिटी मिशन है वो गड़ किया गया है। उसलिए इन शेत्रों को डवलॉब करने के लिए इस परतार के मिशन को शुरू किया था ताकि 2030 से को डवलब करके और ब्रत के अबाराइं के इन शेरों में 40% हो जाएगा इन के युगदान युगदान कुछ こछा को जाएगा millennial Smart City Vision का दो इससे दिखते हैं स्मार्ट सिटी उनकी सबसे हैम चाहता है जिवर में सुधा के लिए सबसे बड़े अवसरों पर ध्यान करिद करता है बदलाव के रिस्ट्रिकॉन से इसमें एक शंकला अपने गई है जिसमें डिजिटल और सुझना प्रद्रगी है शेरी यूजनाओं की सरवत्तम प्रताएं सब्सक्राइब और सब्सक्राइब है इसमें लोगों को इपरात्मिक्ता दी जाती है इसके लावा इसमार्ट सिटी मिशन के रिस्ट्रिकॉन अदेश ऐसे सेरों को बढ़ावा देने का है जो मूल बुनिया दी सुझना है वहां पर उपलब दो करा है जैसे कि पीने का पान सब्सक्राइब दूड़ा की गई है वह पूरी शहर में पहल जिसमें कम से कम एक समार्ट समाधन शैर्ण में लगो किया है उसमें शेत्र का कदम दर कर्दम विकार्स और जो शेत्र के आदाहर पर प्रगति के तीन मॉडल इसमें लागो किये गया है इसमें रेट्रोट मिशन के अंतरगा तहम मुद्रोग के रायत लिया गया है जिसमें प्रयाप्त पानी के आपूरती है निशिर विद्धोत आपूरती है च्छो सबसेट प्रबंदन है और कुशल शायदी गति शिलता है इस परकार से जो बेसिक चीजें हैं इन चीजों के आधार पर ही बेसिक रांकिंग की जाती है ऑजमार्ट सिटी का जो दर्जा है उससिटी को दिया जाता है इसके रागा किफाएटी आवावास जो अफोरडेबल आवस उप्यम आवस यूजना के अंतरगर दिया जाता है इसके लगविशेशूप सब्सक्राइब के लिए सुद्राइटिक और डिजिटराइजिशन भी है इसे से ही स्मार्ट सिटी का जो विजन है वो देखा गया है और इसी तरीके से डवलप किया जा रहा है इसका जो कवरेज है वो सो शेरों में अभी फिलाल किया है और वित्य वर्ष दोजार पंदा सोला सोनीस बीस तक यह रहेगी और हाली में 2020 में वापस से जो रैंकिंग है वह अभी प्रोवाइट करें गई है इसके लवा प्रतिश शहर में जो इसमार्ट सिटी का जो माप्दंड होगा हो हर शेर के लिए अलग अलग होगा वहां पर जो रिसोर्स अविलेबल हैं उसके साफ से उन्हें रैंकिंग दी जाएगी और जो 50-50% का उसमें रिश्यो डिसाइड किया जाएगा इसके लावा इसमार्ट सिटी का जो वित्व पॉर्शन है वह सी एसे सो और केंजरे प्रियोजित यूजना है केंजरे के दोरह ही इसका स इसमें प्रिदान की जाती है इस पेकार जो भी सरकार्ट या जो डिस्टिक की जो गवर्मेंट होती है या लिजिसलेटिव बाडी होती है उन बाडी के दोरह इसका जो प्रबंदन किया जाता है उसके साफ से उन्हें रैंकिंग दी जाती है और इसमार्ट सिटी रैंकिंग में जो प्रावधान है उसके अनुरूप अगर उनकी स्टिटी रहती है तो उने फाइनेंशियल हेल्प भी दी जाती है या एड भूलने फाइनेंशियल एड भी दी जाती है इस परकार की बात इस स्मार्ट सिटी योजना में की गई है है फुल में लाकर दोस्तों जो स्मार्ट सिटी का जो विजन है हमारा वो तभी पूरा हो पाएगा जब एक सही तरीके से जब सीटी में सारी सुविधा हैं उपलब्द होंगी और उन सारी सुविधा को उपलब्द दरने के लिए एक बड़े रिसोर्स लेवल के आवशकता है विजेंनी का जो में हो पाएगा मिशन हो हमारा कंपी रोंप आई गाई में और डियूं से संबंदू कुछ विजेस बात में से जो अपने बढ़ तक दीन अगली दोस्तों इस वे जो जो आपने इसать कर देना आपसे म decisions Ten से जो आपने ज thinkingoni में चली बढ़ते हैं ऑगली आख जिसमें 2nd amendment किया गया है, इस 2nd amendment के 12 जो assembly थी उसकी पावस को cut किया गया है और उने कई ऐसे शेता हैं जिन पर बोलने का अधिकार है वो cut किया गया है, तो इस प्रकार की बाद इसमें कई गई है, तो इसमें कुछ सम्वेधानिक प्राब्लम भी इसमें बताई गई है, और यह किया गया है कि जो center है, उसमें 1991 में जब यह act बनाया गया था, तो उस समय पर इसमें यह प्रावधान किया गया था, तो दिली की जो शेयर से दिली से जो संबंदित decision है, वो दिली के assembly ले पाएगी, लेकिन अभी इसमें संशुदन करकर, वहां पर जो development से संबंदित जो भी किया गया है, जो कि समय जानिक बताए जा रहा है, उसी के उपर इसमें जैचा की गई है, और बुला है कि जो center के द्वारा किसी state विशेश की जो पावर है, उन्हें जो रोका जा रहा है, और उन्हें जो कट किया जा रहा है, वो समय जानिक नहीं है, और इस पेकार से जो federal structure है, संप्रभूत structure जो हमारी country का है, वो break होता है, उसे नुकसान होता है, तो देखते हैं, जो राज़ानी शेत्र दिल्ली कानून का विशेश जो प्रावधान किया गया था, वो क्या कहता है, दोस्तों इसमें राज़ानी शेत्र दिल्ली कानून संशोदन 2021 को 8 फरवरी 2021 को राज़ासबा में पेश किया गया था, और जो कि दिल्ली कानून विशेश प्रावधान 12 संशोदन अत्यादिश 2020 को दद्द करता है, और 30 दिसमब 2020 को जारी किया गया था, जो इसके लावार जो ये बिल है, वो संशोदन कानून 2011 में संशोदन करता है, 2011 के एक्ट में निवलेखित प्रावधान हैं, जिसमें दिल्ली शेयर इंप्रुम्मेंट बोर्ड एक्ट 2010 है, दिल्ली मास्टर प्लान 2021 के प्रावधान के दस्था, सिलम निवासी और जुगी जुपनियों क्लस्ट्रेस को इस्थान अन्तेट करना है, उसके लोग अनादिक मास्टर प्लान के अंतकत किसी निवान की तोड़ फोर्ड या सिलिंग की इस्तिधी में कोई जन्डार्ट मकारवई ना करना और लोगों को कम से कम तकलीश देना, लिल्ली मास्टर प्लान जो 2020 है, उसमें के इंदर सरकार ने साथ फ़र्वें 2007 में अधुसरी चित किया गया इसके अलावा जो इसकी वैदता है, वो 2021 दिसम्बर 2020 तक वैद था और इसकी सिर्मा 31 दिसम्बर 2020 तक बाड़ा दी गई है, अब 2030 यह एक्ट वैद रहेगा, इसके लवा अनाधिकत कालोनी का जो नियमेती करन इनके दोरा किया जाता है, उस पर भी इसमें चीजिस किया गया जिसमें जोर्जा 11 के एक्ट के अनाधिकत कालोनी के नियमेती करन का प्रावधान है, जो 31 मार्ज दोर्जा 2 को मौझूद थी और जहां एक जो दोर्जा 14 तक का नियमान हुआ था, बिल के संशोड़न किया गया है, और था गया के अनाधिकत जो कालोनी हैं, उनको राष्ट आधिकार जोर्जा जोर्जा 11 के अधिकार के अनुसान हुआ तता इस प्रकार की जोर्जा 9, 4 को मौझ। थी और जहन वीड़ हैा है, और चयं़ जाओ ये 112,5 तक जो 50 पसंट विक्सित हो गई थी उनके नियमें के लिए, सब्क्राइब करने के निर्द आपने सब्सक्राइब है करने की जो इसी प्राप्त नहीं है इस प्रकार से वो चेंजे नहीं कर सकते हैं इस प्रकार की बाद इस डो पार की सटेट के पारस में होना चींद। बीधि सवतंतर राज्य कें अंट। इसी बात सटेंत ज्यूइब की थिया है। यह बाद डृड्वाम है.. सब्सक्रांज करें तब इसके कुछ है.. करना है तो ऊसकी पावर की गई है जो कमी की गई है इस प्रकार की अगर वह को है चलिए बढ़ते हैं इस आगले आटिकल की तरह डोसरी इस अर्टिकल में जो बत की गई है वह इंडिया में इंवेस्मेंट का पर लेकर बात गई है और जो इकोनामिक पैरामिटर्स में उनका जो करते होर्य स्टेटर्स पाहिए नहीं उनका दिखाए जा रहा है उसके बारे कि इसमें इसे चाहिए कि ए बस्काइब को लेकर जो गला स्पारियो पेज़न के जा रहा है वह हुआ नहीं कारेक हो सकता है और एक बुझए भविशय की तरह फाहिमें लेजा सकता है दोस्तों ये आप एंडियन कि इकोनॉमी से लिटर आर्टिकल है और इसका जो डिटेल डिस्कूशन रहेगा वह आवाद इंडियन एकॉनमी के लेक्टर में रहेगा तो इसलिए इसका डिटेल जो अनलाइसेस था हूँ हम इस लेक्टर में कवर करेंगे हारो फिर रहे हैं को मिलाकर कर दिए साइकल में घो में यहीं बताए गई है जो इंवस्टमेंट हेव एक कंके का जो इइंपॉर्टेंट भाइट रहे हैवर通 सेे इंपॉर्ट्र Honko वाम आपको Somerics एडिटोरियर इनलाइस में बस इतना ही इस वीडियो को लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और अगर आपको इस वीडियो में कुछ नमी लगे तो में कमेंट बाक्स में जरूर बताईएगा इसाथ की है में फेस्बुक ट्रेटर और इंस्टाइकाम पर फॉल